Petrol और डीजल के बढ़े हुए भावों से लेकर महंगाई और दूसरी दिक्कतों के बीच में कल जो सरकार ने भाव कम करने का फैसला किया है, तो उत्तर प्रदेश के पेट्रोल पंप पर हुई है 12 रुपए की कमी। यहाँ पर जो कीमत है देखिए, अब ये डीजल हो गया है 87 रुपए 37 पैसे का। क्या अंकल जी, कितना भाव कल तक था और आज कितना कम हुआ है?
99 रुपये 17 पैसे कल था, आज 87 रुपये 37 पैसे हो गया है।
हाँ, तो मोटा मोटी 12 रुपए, तो 12 रुपए कम हुआ है भाव।
हाँ, लगभग।
लोग जब अब गाड़ी में तेल डलवाने आ रहे हैं, तेल डालने के लिए पहुंच रहे हैं, और आप बताइए, आते हैं तेल डलवाने के लिए, कल कितना लीटर का इसका क्षमता है और कितना पड़ेगा तेल इसमें?
इसमें 60 लीटर का क्षमता है।
हाँ हाँ,
और फुल तो कभी कराते नहीं हैं, वैसे हम लोग मंडी में चलते हैं।
तो फुल नहीं कराते हैं, अब तो 12 रुपए कम हुआ है, अब कराएंगे कि नहीं?
कम हुआ है लेकिन कोई एहसान थोड़ी कर दिए हैं। कम हुआ है, एक बैग 100 रुपया लीटर हो गया था, अब 10 रुपया घटा दिए तो कुछ उसमें एहसान की बात थोड़ी किए हैं।
अरे हमको ये बताइए कि कितना आप बोले कि 60 लीटर पड़ता था, अब जब 12 रुपए का भाव छूटा है कितना पैसा बचेगा?
अब ये है कि कुछ राहत दे दिए हैं।
12 रुपए छूटा है डेली, अगर मान लीजिए पूरा फुल कराइएगा 60 लीटर पड़ेगा तो कितना पैसा बच जाएगा?
अरे अब वो मान के चलिए 700-800 रुपया तो बचेगा ही।
700-800 रुपये बचेगा। फायदा उसे कुछ मतलब राहत मिलेगा, कुछ थोड़ा बहुत
अरे कुछ राहत तो मिला ही है।
कुछ राहत मिलेगा। आप बताइए, तेल का दाम कम हुआ है, गाड़ी वाड़ी लेके निकलते हैं, बाइक लेके लोग निकलते हैं, राहत मिलेगा कुछ, जेब में पैसा बचेगा कुछ?
हाँ, कुछ तो बचेगा ही।
आराम क्या मिलेगा, पैसा बचेगा तो क्या मतलब क्या क्या कीजिएगा? और दूसरी चीज
और जाने में सुविधा हो जाएगा।
सुविधा हो जाएगा। आप तो पेट्रोल पंप पे काम करते हैं, डीजल का भाव कम हुआ है, पेट्रोल का भी देख रहा हूँ कम हुआ है, तो लोग जो डलवाने यहाँ पर तेल आ रहे हैं, थोड़ा मतलब पूछ रहे हैं तो खुश हो रहे हैं, क्या बात हो रहा है लोगों से?
नहीं नहीं, खुशी हो रही है सबको, जो दाम घट गया है इससे लोगों को खुशी हो रही है।
खुशी हो रही है लोगों को। तो देखिए, ये डीजल के भाव में आए परिवर्तन का असर है। खुशी तो लोग अपनी जाहिर कर ही रहे हैं, जो कम तेल डलवाते थे अब थोड़ा तेल बढ़वा भी रहे हैं, ऐसा भी जिक्र कर रहे हैं। तो जो पेट्रोल डीजल का भाव है वो कम हुआ है। चुनावी राज में ये राहत की खबर राजनीतिक तौर पर भी है, दूसरा आम लोगों को भी इससे राहत मिल रही है। कैमरामैन अरविंद के संग Ajay Dubey, ABP news, Ayodhya.
ABP news आपको रखे आगे।